Hello guys and welcome to my YouTube channel Technical Uttar Pradesh. दोस्तों आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल और काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, क्योंकि आज के वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप अपने realme C11 2021 के फ़ोन में इन डिस्प्ले fingerprint lock कैसे लगाएंगे। गाइस इस पूरे डिस्प्ले में कहीं भी अपना फिंगरप्रिंट लॉक लगा के आप अपने फ़ोन को ओपन कर सकते हैं, आपके अलावा आपके फ़ोन को कोई भी ओपन नहीं कर पाएगा। तो गाइस क्या ट्रिक यूज करनी है, कैसे करना है, इसको जानने के लिए आपको वीडियो के एंड तक बने रहना, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, तभी आप लोगों को ट्रिक पता चलेगी। तो गाइस सबसे पहले आपके फ़ोन में जो भी लॉक लगा है, जैसे कि फिंगरप्रिंट लॉक लगाएं, पैटर्न लॉक लगाए हैं, कोई भी लॉक लगाए हैं, उसको पहले आप लोग रिमूव कर दीजिए, हटा दीजिए। इसके बाद सिंपली आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च करना है touch lock screen. Touch lock screen जैसे ही सर्च करते हैं तो यही वाला एप्लीकेशन आपको अपने फ़ोन में इंस्टॉल कर लेना है। एक मिलियन से ज़्यादा लोग इस एप्लीकेशन का यूज करते हैं, काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन है। आप इसको डाउनलोड करिए। डाउनलोड करने के बाद आप इसको सिंपली ओपन करिए। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ परमिशन मांगता है तो अलाउ कर देना है, जो भी परमिशन मांगता है इसको दे देनी है। इसके बाद स्टार्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है, वॉलपेपर के ऑप्शन पर क्लिक करना है, परमिशन मांगता है परमिशन दे देनी है, यहाँ से क्लिक करके दे देंगे सिंपली। अब यहाँ से आप लोगों को किसी भी एक वॉलपेपर पर क्लिक करना है, जैसे कि मान लीजिए इस वॉलपेपर पर अगर आप लोग क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आप लोगों को उस स्थान पर चार बार टैप करना है जहाँ पे आप लोग अपना इन डिस्प्ले fingerprint lock लगाना चाहते हैं। पहले वहाँ पे आप लोग चलिए इस तरीके से चार बार टैप करिए। इसके बाद आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है, फिर उसी पोजीशन पे कंफर्म करने के लिए कह रहा है तो हमें जो चार बार टैप करना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है, कोई भी एक जो फोर डिजिट का पिन बना लेते हैं। इसके बाद उसी पिन को डाल के यहाँ से हम कंफर्म कर देते हैं। इसके बाद यहाँ से कोई भी एक सिक्योरिटी क्वेश्चन आप लोग सेलेक्ट कर लीजिए और यहाँ पे उसका आंसर आप लोग कुछ भी यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। ओके गाइस, बट गाइस आपको याद रहना चाहिए। इसके बाद आपको यहाँ पे सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, पिन सक्सेसफुली बन जाता है। और यहाँ से आप लोगों को किसी भी वो एक वॉलपेपर पर क्लिक करना जो आप लोगों को वॉलपेपर अच्छा लग रहा हो। ओके गाइस, इस वॉलपेपर पर क्लिक करते हैं, येस के ऑप्शन पर क्लिक कर देते हैं। और फाइनली गाइस इस एप्लीकेशन को आपको क्लोज कर देना है और अपने फ़ोन को लॉक करना है। लॉक करने के बाद जैसे ही आप लोग अपना फ़ोन अनलॉक करना चाहेंगे और स्लाइड करेंगे, तुरंत आप लोग देख पाएंगे कि आपके फ़ोन में इन डिस्प्ले fingerprint lock लग जाता है। जितनी बार आप लॉक करेंगे उतनी बार अगर आप ओपन करना चाहेंगे तो यहाँ पे आपसे आपका डिस्प्ले फिंगरप्रिंट मांगेगा। कहीं भी अगर आप लोग टच करते हैं आपका फ़ोन ओपन नहीं होगा। यहाँ पे आप लोग को मैं एग्जांपल के लिए दिखा दे रहा हूँ, यहाँ पे ये ओपन नहीं हो रहा है। सेम उसी स्थान पे आप लोगों को डबल टैप करना है, तुरंत आपका फ़ोन ओपन हो जाएगा। तो गाइस उम्मीद करता हूँ वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल रही होगी। अगर आपको वीडियो यूजफुल लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए एंड चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करिए।